हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे IND versus BAN Dream 11 prediction, यानी कि dream11 team देखेंगे हम इंडिया नेपाल के asian games सेमीफाइनल की। ये टी ट्वेंटी मैच है, आपको पता है वर्ल्ड कप स्टार्ट हो चुका है, लेकिन ये asian games का सेमीफाइनल है जहां पे यंग इंडियन टीम खेल रही है एक यंग बांग्लादेश टीम से। आपको बहुत मजा आएगा मैच में। पिछला मैच भी अगर आपने देखा था काफी इंटरेस्टिंग था, यशस्वी जायसवाल ने हंड्रेड मारी थी। देखते हैं इस मैच में क्या होगा, क्योंकि मैच इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो सीधा सीधा मैच कवरेज पे चलते हैं, लेकिन अगर आपने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया, ये सुबह सुबह मैच खेला जाएगा, छह बजे इसका टॉस अपडेट है। तो आप क्या करेंगे, जल्दी से आ जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल में, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, मैं आपके लिए अवेलेबल रहूंगा। टॉप कमेंट में भी मैंने लिंक रखा हुआ है, आप जरूर हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाएंगे। अगर आपने यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया, आपको यूट्यूब पे सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन भी प्रेस करना है, ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन करना है। ये चीजें आप करेंगे तभी बहुत मजा आएगा। जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके आप चलेंगे। अब आपको मैं ये बता देता हूं, जैसे जैसे आपको वेन्यू के बारे में पता लग गया चाइना के, सीधी सी बात है, छोटा सा ग्राउंड है, रन स्कोरिंग अच्छी होनी चाहिए क्योंकि ग्राउंड छोटा है, लेकिन पिच स्लो है। यहाँ पे पिच अच्छी नहीं है उतनी, स्पिनर्स भी गेम में आ रहे हैं काफी ज्यादा, लेकिन रन स्कोरिंग अच्छी हो जाती है क्योंकि ग्राउंड छोटा है। पिच खराब, ग्राउंड छोटा, ऐसी कहानी है। जायसवाल की बल्लेबाजी अगर आपने देखी थी, ऐसा लग रहा था एक फ्लिक लगा रहे हो और सिक्स जा रहा है। सिंपल सी बात है, छोटा ग्राउंड, थोड़ी खराब पिच। चारों सेमीफाइनल के यहाँ पे हम देख लेते हैं कैसे रिजल्ट्स रहे थे। चार सेमीफाइनल हुए थे, चार क्वार्टर फाइनल हुए थे, मुझे सेमीफाइनल कब से चार होने लगे भाई, चार क्वार्टर फाइनल हुए थे, चारों के रिजल्ट देख लेते हैं। यहाँ पे तेरह में से तीन फास्ट, नौ स्पिन, ठीक है। यहाँ बीस में से नौ फास्ट, आठ स्पिन, स्पिन गेम में आया। ये दोनों low scoring matches. Pakistan Hong Kong में फिर भी रन हो गए, बीस में से चार फास्ट, पंद्रह स्पिन, गेम में स्पिन ज्यादा आई। ये वाले मैच में तेरह में से छह फास्ट, सात स्पिन, स्पिन गेम में आ रहा है। इंडिया नेपाल का ही एकमात्र हाई स्कोरिंग मैच हुआ था और मैंने यही पूरा मैच देखा था। थोड़ा सा मैच मैंने अफगानिस्तान श्रीलंका का देखा था, जिसमें मुझे पता लगा स्लोइश विकेट है। ये दोनों मैच का भी मैं हाईलाइट्स देख लूंगा, लेकिन ये मैच पूरा देखा था और ये मैच भी काफी हद तक देखा था। छियासठ में से लाइव बता रहा हूं मैं, ठीक है, यानी कि स्क्रीन पे अपनी बाईस फास्ट को विकेट गई है, उनतीस स्पिन को पांच रन आउट। आप इजीली मेकआउट कर सकते हो कि उनतीस स्पिन को विकेट गई है तो स्पिनर्स को ज्यादा विकेटें जा रही हैं। बाकी रन्स में थोड़ी सी अब मुश्किल आ रही है। बाकी इंडिया कैन स्कोर, एकमात्र टीम जिसने दो सौ रन इस टूर्नामेंट में इस स्टेज पे लगाए थे, क्योंकि नेपाल ने भी लगाए हुए थे दो सौ रन काफी स्टार्ट ऑफ द टूर्नामेंट में। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इंडिया के हर प्लेयर की रिसेंट फॉर्म है। मैंने लास्ट मैच में सबकी समझाई थी, इसमें मैंने एक चीज बोली थी, ऋतुराज गायकवाड़, यशस्वी जायसवाल काफी अच्छी फॉर्म में है, तिलक वर्मा का डिसेंट फॉर्म है, शिवम दुबे काम कर सकते हैं, रिंकू सिंह का बहुत बढ़िया फॉर्म है। बॉलिंग से रवि बिश्नोई, अर्शदीप सिंह काफी की बॉलर्स है, विकेट निकालते हैं और वो निकाल के भी गए। आज भी इंडिया फेवरेट है to win versus Bangladesh. Bangladesh में दो तीन की प्लेयर जरूर है, बट इंडिया काफी स्ट्रॉन्गर साइड है। ये इंडिया ने अपनी टीम उतारी थी पिछले मैच में, जिसमें पांच मेन बॉलिंग विकल्प थे। अगर मैं यहाँ पे साई किशोर, रवि बिश्नोई, अर्शदीप और अवेश को तो गिनूं तो चार हो गए। पांचवें और छठे जो थे दुबे और सुंदर। सरप्राइजिंगली स्पिन के बाद भी सुंदर को ओवर नहीं मिले, तीनों और दुबे जी को मिल गए।
तो पांचवा बॉलिंग विकल्प जिसको हम मानते हैं सुंदर, काम करके गए दुबे। पर्सनली मुझे लगता है इस मैच में स्पिन ज्यादा काम आनी चाहिए। अगर तो आपको बांग्लादेश में लेफ्टीज दिखे तो वॉशिंगटन सुंदर ऑफ स्पिनर काम आएंगे, तो हम देख लेंगे आगे उनमें लेफ्ट हैंडर्स है कि नहीं। क्रम ये रहना चाहिए, यही क्रम मैंने आगे भी लिखा ही हुआ है स्कोर कार्ड के साथ, तो आप यहाँ पे भी देख सकते हो। साथ में स्कोरिंग, पिछले मैच में एकमात्र बल्लेबाज जिसने गेम बनाई थी, सेंचुरी लगाई थी और आतिशी पारी जायसवाल, मतलब पूरे फ्लो में थे। वैसे सच बताऊं तो जायसवाल आउट हो गए थे, गायकवाड़ से पहले भी अंपायर ने आउट ही नहीं दिया था, एलबीडब्ल्यू हो गए थे और वो दीपेंद्र सिंह एरी की बॉल पे अंपायर ने आउट ही नहीं दिया था, ठीक है। बाकी यहाँ ऋतुराज गायकवाड़ 25, 2 run Tilak Varma, 5 run Jitesh, 25 Nawaz Shivam Dube, Rinku Singh 37 not out, hard hitter आखिरी ओवर में आके पूरा धो डाला था। बाकी जरूरत नहीं पड़ी सुंदर की, अदरवाइज वो भी बल्ला घुमा लेते हैं। साई किशोर भी डिसेंट बल्लेबाजी कर लेते हैं। बॉलिंग में इंडिया ने 6 बॉलर यूज किए थे, जिसमें देखो 4 ओवर बिश्नोई को मिले थे, 3 विकेट, 4 ओवर अवेश 3 विकेट, 4 ओवर अर्शदीप 2 विकेट, साई किशोर 4 ओवर 1 विकेट और 4 कैच भी थे। लॉन्ग ऑन पे फील्डिंग करी थी, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। इनके कैचों से ही 36 पॉइंट बन गए थे, 4 कैच के 32 पॉइंट, 4 पॉइंट बोनस। शिवम दुबे 3 ओवर 37 पे 0, जिसमें 20वां ओवर भी था, ट्वेंटियथ ओवर भी इन्होंने किया था। वॉशिंगटन सुंदर 1 ओवर 11 पे 0, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, काम आ सकते हैं, हो सकता है इस मैच में बॉलिंग करके जाएं। वॉशिंगटन सुंदर 1 ओवर 11 पे 0। मैं फिर से आपको बता देता हूँ, शिवम दुबे ने ट्वेंटियथ ओवर किया था, काफी इंपॉर्टेंट है। अब आप फुल स्टैट्स देख रहे हो इंडिया की टीम के, सब प्लेयर्स का रिकॉर्ड है। स्टैट्स वाइज तो आपको सभी की इंडिया की टीम अच्छी दिख जाएगी, सबके रिकॉर्ड पे आप देख सकते हो। 37 की एवरेज हाईएस्ट तिलक वर्मा की है, लास्ट मैच लेकिन फ्लॉप हुए थे। अब मैं आपको लेके चलता हूं बॉलिंग पे। अर्शदीप सिंह और रवि बिश्नोई इंडिया के मेन पेसर हैं, अर्शदीप स्पिनर है, रवि बिश्नोई की हैं। साई किशोर के बैटिंग स्टैट्स अच्छे नहीं मिल रहे क्योंकि ये सिर्फ 10 मैच में बल्लेबाजी किया है, वरना टीएनपीएल में तो इन्होंने स्कोरिंग भी करी है। सो साई किशोर ऐसे प्लेयर हैं जो कि रन भी लगा सकते हैं, स्टैट्स कई बार पूरी इंफॉर्मेशन नहीं बताता। अब यहाँ पे आप देखो बांग्लादेश के बारे में थोड़ा सा जानना इंपॉर्टेंट है। इनके जो सबसे की खिलाड़ी हैं उनके बारे में बात करते हैं। काफी हद तक आफिफ हुसैन बल्ले गेंद दोनों से परफॉर्म कर सकते हैं। देन सैफ हसन इनके कप्तान साहब, सैफ हसन भी अच्छा है, बल्ले गेंद दोनों से परफॉर्म करता है, ओवर भी डालते हैं और बल्लेबाजी भी। मृत्युंजय चौधरी इनके वन ऑफ द गुड आप कहते हो प्लेयर्स में आते हैं, यदि खेलते हैं बतौर ऑलराउंडर देख सकते हो, बट बॉलिंग से काम ज्यादा है। रिशाद हुसैन इनके लेग स्पिनर बढ़िया है, राकिबुल हसन इनके लेफ्ट आर्म स्पिनर अच्छे हैं, हसन मुराद भी अच्छे हैं और इवन सुमोन खान डिसेंट है। पिछले मैच में रिपन मंडल को भी। तो ये जो सेक्शन है मैं ज्यादा इस पे फोकस करने वाला हूँ। बल्ले से इनके जो बेस्ट है वो महमूदुल हसन जॉय, लेकिन फॉर्म थोड़ा आप कह सकते हो डिसेंट है, zero sixty four not out forty one zero एक बीस ऐसा कुछ फॉर्म रहा है, प्लेयर डिसेंट है। अब मैं दोस्तों इनके लिए आगे बढ़ता हूं, आपने फॉर्म देख ली, लाइनअप और पिछले मैच का जो क्वार्टर फाइनल का स्कोरिंग है देखते हैं। इनका लो स्कोरिंग मैच हुआ था, तो बल्ले से जो चले थे वो थे सैफ हसन, कप्तान ने यहाँ पे अच्छी इनिंग्स खेली थी, 50 not out. Afif Hussain 23, 21 run शहादत हुसैन, ये बल्ले से चले थे, बाकी ज्यादा नहीं चले थे। जेकर अली बतौर विकेट कीपर बल्लेबाज 14 रन किए थे, लेकिन इनकी गेंदबाजी चली थी और सामने वीकर ऑपोजिशन भी था मलेशिया, ठीक है। 3 विकेट एक मेडन 3 ओवर में रिपोन मंडल इनके पेस बॉलर है।
आफिफ ने बल्ले से काम किया था, तेईस रन, चार ओवर ग्यारह रन देकर तीन विकेट भी थे, ओवर करेंगे। राकिबुल हुसैन चार ओवर छब्बीस पे एक, तीन ओवर बाईस पे एक, रिशाद हुसैन, सैफ हसन ने पचास रन भी, चार ओवर भी की बन जाते हैं, और सुमोन खान दो ओवर बीस पे जीरो। कुल मिला के कहानी अगर आप देख रहे हो, सैफ हसन मेन बन के आ रहे हैं क्योंकि चार ओवर और पचास रन और हाईएस्ट स्कोरर थे। सेकेंड हाईएस्ट तेईस रन किए थे यहाँ अफीफ ने और चार ओवर, तो ये दो तो आपके लिए मस्ट हो गए। इसके अलावा राकिबुल भी अच्छे बॉलर हैं और रिशाद भी अच्छे बॉलर हैं, दोनों अच्छी स्पिन करते हैं, तो ये प्लेयर्स को आप ट्राई कर लो। रिस्क लेना है रिपन मंडल पे फिर भी ले लेना, स्पिनर्स थोड़े ज्यादा ट्राई कर सकते हो। ये फुल स्टैट्स आप देख रहे हो, जो मुझे बेस्ट स्टैट्स लगे। महमूदुल हसन जो है बल्ले से थर्टी थ्री का एवरेज है, अच्छे खिलाड़ी है। सैफ हसन कप्तान पैंतीस मैच में सेवन नाइनटी नाइन रन, बॉलिंग कम करते हैं लेकिन पिछले मैच में पूरे चार ओवर करके गए, ठीक है। आफिफ हुसैन तो मेन खिलाड़ी हैं, आपने उनको बांग्लादेश में भी खेलते देखा है मेन टीम में। बॉलिंग में राकिबुल तीस मैच इकतीस विकेट है, छब्बीस में अट्ठाईस सुमोन खान। बाकियों का भी आप स्टैट्स देख सकते हो। मैं सीधा सीधा अपनी अब टीम क्रिएट करने चल रहा हूं, उम्मीद करता हूं यहां तक आपको सारी गाइडेंस मिली। चलिए टीम क्रिएट करते हैं। दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको सबसे पहले मिलेंगे जितेश शर्मा। इंडिया के लिए टू डाउन से थ्री डाउन आ सकते हैं, पिछले मैच में दो आउट होने पे आए थे, जनरली तीन आउट होने के प्लेयर हैं, लेकिन अच्छे खासे विकेट कीपर भी हैं। जबकि सामने जो है जाकिर हसन विकेट कीपिंग नहीं करेंगे बट वन डाउन के खिलाड़ी हैं, डिसेंट बल्लेबाज है, ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। स्पेशली अगर बांग्लादेश फर्स्ट बल्लेबाजी करता है आप जाकिर को ले सकते हो। जेकर अली हैं जो कि लोअर ऑर्डर में आते हैं, अच्छे बल्लेबाज है लेकिन ये कभी भी ऊपर नहीं आते ज्यादा, विकेट कीपर भी हैं, ये बहुत अच्छे डिफरेंशियल हो सकते हैं अगर आप जेकर अली को चाहो, क्योंकि स्लो विकेट है, हो सकता है विकेट कीपिंग के भी तौर पे काम आ जाए। जेकर अली अच्छे डिफरेंशियल हो सकते हैं। मैं सेफ गया हूं जितेश शर्मा के साथ जो कि टू डाउन है एंड विकेट कीपिंग ग्लव से भी काम देंगे। प्रभ सिमरन सिंह ये मैच मिस करने चाहिए, इंडिया की टीम में ज्यादा चेंज नहीं देख रहा मैं। बल्लेबाजी में यशस्वी जायसवाल, ऋतुराज गायकवाड़, इंडिया के दोनों ओपनर्स है, बहुत अच्छी पार्टनरशिप हुई थी, सौ के करीब रन किए थे जायसवाल ने, पच्चीस रन किए थे ऋतुराज गायकवाड़ ने, थोड़ा स्ट्रगल किया गायकवाड़ ने, लेकिन ये दोनों इंडिया के ओपनर्स हैं एंड मेन खिलाड़ी भी, इसलिए दोनों का चयन करूंगा। देन आफिफ हुसैन है, देखा जाए तो चार ओवर कर दिए इन्होंने पिछले मैच में एंड बल्ले से भी तेईस रन कर दिए और एक्सीलेंट फील्डर भी है। सो ये आपके सीवीसी के ऑप्शन भी हैं एंड आफिफ आपके टीम में रहने चाहिए, बतौर ऑलराउंडर काफी अच्छा काम था। रिंकू सिंह, इफ इंडिया पहले बल्लेबाजी करे मस्ट हैव ही हो जाते हैं क्योंकि हार्ड फिनिशर हैं, लेकिन अगर इंडिया चेजिंग करती है फिर आप रिस्क लेकर ड्रॉप कर सकते हो। ये कैचिंग पोजीशन में भी रहते हैं, पिछले मैच में कैच भी पकड़ा था। तिलक वर्मा इंडिया से नंबर तीन पे हैं, एक आउट होने पे आते हैं, पिछले मैच में केवल दो रन किए, विकेट भी थोड़ी टफ है आपको पता है, लेकिन इंडिया के 200 रन में इनकी कंट्रीब्यूशन नहीं थी, अब तो और विकेट टफ हो गई है क्योंकि स्लोइशनेस आ गई है विकेट में। स्टिल मैं इनको बैक कर रहा हूँ, अच्छे खिलाड़ी है, वन डाउन पे आते हैं, मुंबई इंडियंस में काफी अच्छा खेल चुके हैं, इंडिया को भी रिप्रेजेंट कर चुके हैं। महमूदुल हसन जॉय, ये बांग्लादेश के मैं कहूँगा बेस्ट बैटर हैं, अगर बल्लेबाजी सेक्शन से कोई प्लेयर लेना है तो जॉय आपको जॉय दे सकते हैं, यानी खुशी दे सकते हैं। लास्ट मैच में बिना गेंद खेले आई थिंक रन आउट हो गए थे या एक आधी गेंद खेली थी, रन आउट हो गए थे, बट प्लेयर अच्छे हैं, बहुत बढ़िया हैं।
तो ट्राई कर सकते हो, पिछले मैच में अनलकी रन आउट हो गए थे। शहादत हुसैन मिडिल ऑर्डर में आते हैं, नॉट बैड ऑप्शन, बट मेरे को लगता है बेहतर विकल्प अवेलेबल है। परवेज हुसैन है, ये भी अच्छे खिलाड़ी हैं, काफ़ी आप कह सकते हो नाम कमाया, बट मेरे को नहीं लगता अभी मैं टीम में जगह दे पाऊंगा। त्रिपाठी, हुडा, इन सबके खेलने कम चांस है। यासिर अली चौधरी कम चांस है। साई सुदर्शन अभी ईरानी ट्रॉफी खेल रहे थे, बाई चांस अवेलेबल हो तो इंपॉर्टेंट है, चेंज होना नहीं चाहिए क्योंकि ये सब रिजर्व्स के प्लेयर्स थे, ठीक है, इंडिया की टीम वैसी ही रहनी चाहिए। सैफ हसन बांग्लादेश के कप्तान साहब, वैसे बॉलिंग कम करते हैं लेकिन लास्ट मैच में चार ओवर कर दिए, बल्ले से पचास लगा दिए, अब कैसे आप इग्नोर करो ऐसा कोई खेले तो, चार ओवर और पचास रन। शिवम दुबे मन है लेने का, लेकिन मन में आशंका है ओवर कितने करेंगे, फिर भी सेफ रहेगा, हार्ड हिटर है एंड लास्ट में टाइमिंग नहीं कर पा रहे थे लेकिन तब भी बीस पच्चीस रन लगा गए थे, तीन ओवर भी थे, विकेट नहीं मिला, बट स्टिल भी ले रहा हूँ टीम में। रिशाद हुसैन है, बतौर स्पिनर ले सकते हो। वॉशिंगटन सुंदर लास्ट मैच एक ओवर अदरवाइज मैं जरूर लेता। वेंकटेश अय्यर रिजर्व्स में है, मेन स्क्वाड में नहीं है। मृत्युंजय चौधरी, ये बंदा अगर खेलता है जिसका चांसेस हैं, ये बढ़िया फास्टर बॉलर है, ये अच्छा है, काम आ सकता है, बल्ला भी घुमा लेता है, बट बॉलर के तौर पे देखना ज्यादा। बाकी यहाँ पे मेरे को नहीं लगता शबाज अहमद खेलेंगे, लेफ्ट आर्म स्पिनर है, अगर आपको लगता है खेलेंगे तो ट्राई आउट कर सकते हो। रवि बिश्नोई, अर्शदीप सिंह इंडिया के मेन बॉलर्स है, स्पिन के तौर पे बिश्नोई, यहाँ पे फास्ट के तौर पे अर्शदीप। रिपन मंडल तीन विकेट लास्ट में ट्राई कर सकते हो। मैं आवेश के साथ गया हूँ क्योंकि इंडिया ज़्यादा फेवरेट है, पिछले मैच में तीन विकेट भी थी इनके पास। साई किशोर चार कैच और एक विकेट निकाला था, बल्ला भी घुमा लेते हैं। राकिबुल हसन है जो खराब नहीं है, अच्छी स्पिन करते हैं। सुमोन खान है, मिलिंद कुमार के कम चांस है खेलने के, राणा के कम है, हसन मुराद खेल सकते हैं, ठीक है, ठाकुर हैं और यहाँ यश ठाकुर के बाद आकाश दीप है। बट मैं यहाँ पे सीधा सीधा इंडिया को फेवर कर रहा हूँ तो मैंने आर साई किशोर को ले लिया। इसमें आप रिशाद हुसैन को ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छे स्पिन बॉलर हैं। बांग्लादेश के मैंने दो स्पिन बॉलर आपको बताए हैं, आप दोनों में से किसी को ले सकते हो। एक आपको रकीबुल हसन मिलेंगे, एक आपको राशिद रिशाद हुसैन मिलेंगे। ये दोनों प्लेयर्स में से आपको लेना है, आप ले सकते हो। अब थोड़ी इंडिया फेवर है, लेकिन दुबे जी की जगह अगर आपको दिखता है सुंदर का काम तो कर सकते हो, क्योंकि लेफ्टीज हैं बांग्लादेश की टीम में। इवन आफीफ आपको उनके मेन बैटर भी लेफ्टी दिख रहे हैं। कहीं ना कहीं आपको सुंदर लेना है, आप दुबे जी की जगह ले सकते हो। अब सीबीसी के जो बेस्ट विकल्प है, जायसवाल की इनिंग्स के बाद एक अच्छे खासे कैप्टनसी चॉइस तो बन गए हैं वो, लेकिन रिस्क ले सकते हो वीसी में। आपको सेफ जाना है तो आप गायकवाड़ को कर सकते हो। मैं थोड़ा रिस्क लेके गया हूँ, स्पिनर का ग्राउंड दिख रहा है मुझे, तो मैंने बिश्नोई को वीसी किया है। आप चाहो तो साई किशोर पे भी वीसी कर सकते हो, बट मैंने बिश्नोई को किया। तो ये मेरी टीम है, captaincy Jaiswal, vice captaincy Bishnoi. आपकी क्या होगी आप बताएं कमेंट करके। मैच सुबह है, अपडेट टेलीग्राम में मिल जाएगा, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, प्लीज ज्वाइन हो जाएं, बिल्कुल मिस ना करें। यूट्यूब पे आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले थैंक यू आपका, एट लाख फैमिली ऑलमोस्ट हमारी डन है और मैं चाहूँगा और बढ़ते जाए, वन मिलियन की जर्नी हम कंप्लीट करें तो सब्सक्राइब करके अपना सपोर्ट दे सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं।